16 अगस्त को उदेपूर में हुई चाकूबाजी की घटना में एक दुखत मोल आ गया है। मृत्यू हो गई है। एडमिट था उस अस्पताल के बाहर भी सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। चार दिन बाद हालाद अब सामानने हो रहे थे लेकिन इसी बीच देवराज की निधन की खबर से हर कोई बेहद सक्ते में आ गया है। क्या हुआ था पहले हम आपको जरा वो बताते हैं। घटना का पता जब लगा तो लोग MB हॉस्पिटल का रोक करने लगे थे जहां पर देवराज को एडमिट कराया गया था। अस्पितार के बाहर बड़ी भीत आदात में भीर जमा हो गए थी। हिंदुबादी संगठन के लोग एक खटा होकर प्रदर्शन करने लगे थे और आरोपी के घर को ध्वस्त करने की मांग की गए थी। पूरा मामला सामप्रदाइक तनाव की चपेट में आने लगा था। जिसके बाद 24 घंटे के लिए प्रशासन की ओर से इंटरनेट को बंद करने के आदेश दे दिये गए थे। उसके बाद अगले दिन 17 तारी को क्या हुआ वो आपको बताते हैं। बारा बजे जिला कलेक्टर ने अगले आदेश तक शहर के सभी स्कूलों को बंद करने के आदेश दिये। उधेपूर अस्पताल में भारी जो भीड है वो जुटने लगी थी और डॉक्टरों के एक स्पेशल टीम जैपूर से एमबी अस्पताल पहुँची जहां पर पीड़ चात्र को एडमिट करा आए गया था चाकूबाजी में घायल हो जाने के बाद। बाइस सवा दो बजे 17 तारिक को सवा दो बजे के आसपास आरोपी के घर पर जो बुल्डोजर पहुंसता है टीम पहुंसती है और उसे अव्यद बताते हुए उस पर कारवाई शुरू किया जाती है यानि कि उसे घर को ध्वस्त करना शुरू किया जाता है उसके बाद नेट बंद करने के आदेश देता है क्योंकि इस तरह से अफवाए ना फैले तनाव और ना बढ़े इसको देखते हुए नेट इंटनेट को बंद करने के आदेश यानि कि नेट बंदी के आदेश दे दिये जाते हैं आट बजे उदेपूर आईजी जो है वो अधिकारियो जन प्रतिनिधी और बुद्धी जनों से मुलाकात करते हैं और किस तनाव को रोका जाए शांती वापस कायम की जाए इसको लेकर क्या कुछ कदम उठाए जाने चाहिए उस पर बातचीत हरवर के लोगों से शुरू होती है उदेपूर में 17 तारिक तक भी हालात बेहत तना करती है और धरने पर बैढ़ जाती है कई और संग्ठन के जो लोग है वो उस महिला के साथ यानिकी घाहिल बचे की मां के देख सकते हैं जाहिर तौर पर सोचिए किसी के कलेजे के टुकड़े को जखमी हालत में अस्पताल में एड्मिट कराया जाए तो उस माँ पर क्या बीत रही हो कि वो तो अपने बच्चे को अपनी आख के सामने ही रखना चाहेगी ताकि अपने बच्चे को देख सके और भग के डिर्थ fian से अनुमती लेने के बाद क्योंकि रक्षा बंदन का ट्योहार था रख्षा बंदन के ट्योहार में हर बह bara कामना होती है कि हर साल राखी के दिन वो अपने भाई की कलाई पर राखी बान सके उसकी लंबी उम्र की वो कामना करती है प्रातना करती है और आज इसी प्रातना के साथ घायल चातर देवराज की बहने भी पहुंसती हैं अस्पताल कलेक्टर सनुमती लेने के बाद उसे को और जोर के साथ उठाया जाता है कि आरोपी चात्र को मौत की सदा दी जाए ताकि उनके बेटे को उनके परिवार को इंसाफ मिल सके तो शासंग का कहना है कि पूरे घटना करम पर नजर हमारी बनी हुई है अफवाहों को ना फैलने दिया जाए इसके लिए लगातार इंट करकाने पर ना आए और अपने अपने शेत्र में शांती व्यवस्था को बनाए रखने में पूरा सहीयोग करें लेकिन जो घटना हुई वह जाहिर तोर पर बेहत दुखद है और आगे असरा कि कोई घटना ना हो इसके लिए प्रशासन को भी यह सुनिश्रित करना होगा